हाय फ्रेंड्स, आज mumbai indians और पंजाब के बीच मैच होने जा रही है। सीजन 17 मैच नंबर 33। यह मैच मुल्लांपुर महाराजा यादवेंद्र सिंह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में खेले जाएंगे। पिच रिपोर्ट की बात किया जाए तो 40% पेस बॉल के लिए अनुकूल रहेगा और 60% स्पिन बॉल के लिए मदद रहेगी। और बैटिंग की बात किया जाए चाहे ये भी 40% बैटिंग अनुकूल रहेगा और 60% बॉलिंग। यहाँ औसत स्कोर देखा जाए तो एक सौ बासठ है। पंजाब इस आईपीएल में अब तक छः मैचों में से केवल दो जीत के साथ यह देखना दिलचस्प होगा कि दोनों टीमों में अपने अभियान को पुनर्जीवित करने के लिए इस महत्वपूर्ण मुकाबले में कैसे उतरती है। और दूसरी ओर mumbai indians का भी कुछ इस प्रकार है, छः मैचों में दो की जीत हुई। और पॉइंट टेबल की ओर देखा जाए तो पंजाब आठ और मुंबई इंडियन नौ के स्थान पर है। रिपोर्ट के अनुसार पता चला है कि शिखर धवन मैच से दूर रहेंगे। सैम करन कैप्टन की भूमिका निभाएंगे और शशांक सिंह और आशुतोष पर ज़्यादा उम्मीदें टिकी रहेंगे आज के मैच में। मुंबई की टीम की ओर प्लेइंग इलेवन की बात किया जाए तो वही टीम उतरेगी मैदान पे। इसमें Rohit Sharma, Ishan Kishan, Surya Kumar Yadav, Tilak Varma, Hardik Pandya, Tim David, Mohammad Nabi, Shepherd, Cortez, Jasprit Bumrah, Akash Madhwal. और दूसरी ओर देखा जाए तो Punjab eleven Jonny Bairstow, Atharva Taide, Prabhsimran Singh, Sam Curran, Livingstone, Jitesh Sharma, Shashank Singh, Harpreet Brar, Harshal Patel, Arshdeep Singh, Kagiso Rabada. Head to head देखा जाए तो टोटल 31 मैच खेला गया जिसमें 16 मुंबई इंडियन और 15 पंजाब ने जीत की। मुंबई इंडियन ने हाईएस्ट स्कोर 223 और सबसे लोएस्ट स्कोर सतासी रन बनाए यहाँ पर। और पंजाब ने हाईएस्ट स्कोर 230 और लोएस्ट 119 बनाए यहाँ पर। प्रिडिक्शन के अनुसार देखा जाए तो पंजाब 36% है और मुंबई 64% है गूगल मैप के अनुसार। ओड्स में देखा जाए तो दो दशमलव पचहत्तर पंजाब और एक दशमलव पचास मुंबई इंडियंस है। दोनों के आंकड़े के अनुसार मुंबई की जीत की ओर दर्शाती है। आज का मेरा प्रेडिक्शन भी mumbai indians की ओर है। एक महत्वपूर्ण बात कहनी है, टॉस जीतकर जो टीम पहले बॉलिंग लेगी, चेजिंग करेगी, उस टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा है इस पिच पर। दोनों टीमों की तुलना की में मुंबई इंडियंस ज़्यादा स्ट्रांग नज़र आती है। यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। धन्यवाद। Have a great day.